आइए छत्तीसगढ़ से ही विराजमान हमारी साध्वी बहन पोटियाडीह आश्रम से आई हुई हैं, आपके विचार हम सुने। साध्वी साक्षी साहेब जी यहाँ विराजमान हैं, तो 10 मिनट आपके लिए भी समय मिला हुआ है। मेरा निवेदन है कि आप अपने विचार समय की सीमा को ध्यान रखते हुए विचार रखेंगी। बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय।
बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की, संत समाज की, भक्त समाज की, भक्तिमती माताओं की। दर्शन को तो साधु है, सुमिरण को गुरु ज्ञान। दर्शन को तो साधु है, सुमिरण को गुरु ज्ञान। तैरन को आधीनता, डूबन को अभिमान। तैरन को आधीनता, डूबन को अभिमान। param pujya gurudev जी, अर्चनीय वंदनीय संत समाज, सत्संग प्रेमी, धर्म प्रेमी भक्त सज्जनों एवं भक्तिमती माताओं, मेरे लिए भी आज्ञा हुई है। आज्ञा पालन हेतु आप लोगों के समक्ष कुछ देर निवेदन प्रस्तुत है। बड़े ही बड़े बड़ी दूर से दूर दूर से सब लोग इस आश्रम में आए हैं, कबीर मंदिर में आए हैं। अच्छा, और सब लोग सुबह से ही 4 बजे 3 बजे उठ करके स्नान करके सब लोग सेवा में लग जाते हैं। सेवा से अभी साहेब बता रहे थे, काम करते रहो, नाम जपते रहो, वक्त जीवन का यो ही निकल जाएगा। गर लगन सच्चे सदगुरु से लग जाएगा, सारा जीवन का नक्शा बदल जाएगा।
और हमारा सौभाग्य है कि हमें आज पारखी गुरु मिले हैं। हम यहाँ गुरु के दरबार में आए हैं अपने जीवन को सफल बनाने के लिए, अपने मन को शुद्ध करने के लिए, मन को पवित्र करने के लिए, क्योंकि मन ही खास है। मन यदि सुंदर बन गया, मन यदि पवित्र बन गया तो पूरा जीवन सुंदर बन जाता है। आप देखते हैं, आप बाजारों में निकलते हैं, मेले में निकलते हैं तो जितनी दुकानें लगी है, अभी यहाँ पर आए हैं तो सब लोग घूमने के लिए जाते हैं, कुछ सामान खरीदते हैं, कपड़ा खरीदते हैं, क्रीम पाउडर खरीदते हैं। शरीर के लिए ही सब कुछ मिलेगा वहाँ पर। दुकान में आप जाएंगे तो शरीर को सजाने के लिए ही, चेहरे को सजाने के लिए, बालों को सजाने के लिए आपको पूरी सामग्री मिलेगी, लेकिन मन को सजाने के लिए कहीं आपको दुकान में मिलने वाली नहीं है, इसी सत्संग स्थल पर मिलने वाली है। तो सौभाग्य है हम सबका कि हम गुरु के दरबार में आए हैं मन को सजाने के लिए, जीवन को सजाने के लिए। तो मन यदि सुंदर बन गया, मन पवित्र हो गया तो जीवन सुंदर हो जाता है, और यदि मन खराब हो जाता है तब <clears throat> जीवन हमारा खराब हो जाता है। इसलिए चेहरे को सजाने से, शरीर को सजाने से आदमी सुंदर नहीं दिखता है। सुंदर व्यक्ति जो अपने चेहरे को सजाता है वो दूर से अच्छा लगता है, और वही व्यक्ति के संग साथ में यदि आप कुछ देर रहकर देखते हैं, जिसका स्वभाव ठीक नहीं है, जिसकी वाणी ठीक नहीं है, जिसका <clears throat> व्यवहार सही नहीं है, उसके साथ आपको रहने का मन नहीं होगा। लेकिन एक व्यक्ति होता है देखने में जो कुरूप होता है, सुंदर नहीं होता है, और वो व्यक्ति के स्वभाव सुंदर है, वाणी सुंदर है, उसके साथ या यदि रहते हैं तो आपको दूर जाने का मन नहीं होगा। उसका स्वभाव, उसका आचरण आपको अच्छा लगने लगेगा। <clears throat> तो इसलिए शरीर को सजाने से आदमी सुंदर नहीं बन पाता है। तो सद्गुण रूपी गहना आप पहने, सद्गुणों से आप अपने जीवन को सजाए तो आप जीवन भर सुंदर दिखेंगे। यहाँ तक दुनिया में नहीं रहेंगे तब भी आप सुंदर लगने लगेंगे, सब लोग याद करेंगे आपको। बड़े-बड़े जो महापुरुष आज हमारे बीच नहीं हैं, हमारे गुरुदेव सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी शरीर से हम सबके बीच नहीं हैं, लेकिन हम सबके दिलों में समाये हैं, और उसी को याद करके, सदगुरु को ही याद करके हम आज इस दरबार में पहुंचे हैं।
और जो कुछ आज हमें मिल रहा है गुरुदेव जी की ही कृपा दृष्टि है, यहाँ तक हम पहुँच पाए हैं और ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं। तो हम अपने मन को सजाए, अपने जीवन को सजाए, केवल शरीर को सजाने में ही ना लगा रहे। सदगुरु कबीर साहब ने भी कहा है, प्रेम पाट का चोल ना पहिर कबीरू नाच। सदगुरु कबीर साहब ने ये नहीं कहा है कि कीमती कीमती वस्त्र पहन करके, गहना जेवर पहन करके, लाद करके आप नाचो, उसी में आप सुंदर दिखोगे, ऐसा सदगुरु कबीर साहब ने नहीं कहा है। प्रेम रूपी वस्त्र पहन करके नाचो, प्रेम में ही सब कुछ समा जाता है। प्रेम जिसके दिल में प्रेम है, और प्रेम उसी के दिल में होता है जिसके जीवन में त्याग होता है। जो त्याग करता है उसी के दिल में प्रेम रहता है। अब बिना प्रेम के कोई त्याग नहीं कर सकता है। आदमी सोचता है खाने के लिए, पीने के लिए, केवल अपने लिए सोचता है। हम दूसरे के लिए भी सोचे, दूसरे के लिए ही भी, भी कुछ करे, केवल अपने लिए ना सोचे। तो मन जिसका सुंदर होता है उसका जीवन सुंदर होता है। तो आप यहाँ आए हैं तो कुछ लेकर जाइए। कुछ लेकर जाने का मतलब ये नहीं है कि आप दुकान में जाए और बढ़िया बढ़िया सामान लाद करके ले जाए, ऐसा नहीं है। कुछ <clears throat> गुरुजनों से जो कुछ आपको मिल रहा है, ज्ञान मिल रहा है, उसको लेकर जाइए। अब जहाँ से आप आए हैं, जो भी मिलेंगे उसको आप बांटे, तो आपका जीवन सुंदर बनेगा, साथ-साथ दूसरों को भी कुछ लाभ मिल सकता है। और हम सुनते हैं, सुन करके छोड़ देते हैं, जीवन में अपना नहीं पाते हैं। दो घंटा तीन घंटा सत्संग तो सुनते हैं, लेकिन जीवन में कुछ बदलाव नहीं आ पाता है। जीवन बदलता है तो उसको दूसरे लोग देखते हैं तो वो लोग भी सोचते हैं कि अरे अमुक व्यक्ति जो है सत्संग में जाता है तो उसका जीवन बदल गया। होता है ना, उसका जीवन बदल गया तो हम भी जाएंगे तो हमारा जीवन भी बदलेगा। और हमारा जीवन ऐसे ही पड़ा रहेगा, नहीं बदलेगा, तब क्या होगा? कोई <clears throat> आपसे कुछ सीख नहीं पाएगा, कोई लाभ नहीं ले पाएगा। इसलिए अपने जीवन को अच्छा बनाना चाहिए और यही मानव जीवन की सुंदरता है, कहना चाहिए, सार्थकता है मानव जीवन पाने की। इसलिए कहते हैं, आसमां की शोभा शून्य से नहीं सितारों से है, देश की शोभा गद्दारों से नहीं वफादारों से है।
मनुष्य की शोभा उसके रूप, रंग और सौंदर्य से नहीं, बल्कि सद्गुण और सद्विचारों से है। सद्गुण और सद्विचारों से है। तो हम सद्गुण और सद्विचारों को अपनाएं, अपने जीवन को सुंदर बनाएं, मन को पवित्र बनाएं, और ताकि आप जीवन भर खुश रह सकेंगे, जीवन भर अच्छा बनेंगे, आपके परिवार अच्छा बनेंगे, आपके पड़ोसी अच्छा बनेंगे। <clears throat> तो हम अपना सुधार पहले करें। हम अपना सुधार नहीं करते हैं, केवल हम दूसरों के लिए सोचते हैं। बहू को बदलना चाहते हैं, बेटे को बदलना चाहते हैं, पड़ोसी को बदलना चाहते हैं, और जो अपना जीवन बदल लेता है वो उससे सबका जीवन बदल जाता है। जो आपको देखेगा, आपसे कुछ सीखेगा, उसका जीवन भी अच्छा बन सकता है। तो पहले हम अपना सुधार करें, अपने बारे में सोचें और अपनी कमी देखें, कमी को देख करके हम दूर करें। यहाँ हम बुराई देख, बुराई को त्यागने के लिए आए हैं, बुराई को छोड़ने के लिए आए हैं। अब जब तक हमारे अंदर में बुराई रहेगा तब तक हमारा जीवन सुंदर नहीं बन सकता है। हम अपने बुराई को बाहर निकालेंगे तो ऐसे ही बाहर नहीं निकल जाता है। जब हम अच्छाइयों को अपनाना शुरू करेंगे, धर्म ग्रंथों को पढ़ना शुरू करेंगे, सत्संग सुनना शुरू करेंगे, अच्छी आदतों को अपनाना शुरू करेंगे, तो हमारे अंदर के जो बुराइयां हैं वह दूर हो सकती है। कहीं पर अंधेला हो तो अंधेले को आप ऐसे ही धकेल करके दूर नहीं कर सकते हैं, वहाँ ले जा करके दीप जलाना पड़ेगा। दीप जलाने से अंधेला अपने आप दूर हो जाता है। ऐसे ही हम ज्ञान को प्राप्त करें, अच्छी आदतों को अपनाएं, तो हमारे अंदर के जो अंधकार है, हमारे अंदर के बुराइयां हैं, बुरी आदतें हैं, वह अपने आप छूट जाएगी। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देती हूँ। बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की, सदगुरु श्री अभिलाष साहेब की जय।
आइए, बहुत गंभीर विचार अभी हम सुन रहे थे जीवन निर्माण के बारे में। आप सबके बीच हमारी साहेब लोग विराजमान हैं। समय काफ़ी हो चुका है और मैं चाहती हूँ कि कबीर साध्वी आश्रम मूरा से पधारी हुई, जो छत्तीसगढ़ में आश्रम है, साध्वी बहनों का आश्रम, काफ़ी साध्वियाँ आपके संरक्षण में वहाँ पर साधना कर रही हैं। तो मेरा निवेदन है आपसे, साध्वी सुमन साहेब जी, आप बहुत सुंदर भजन भी गाती हैं और इनका चैनल भी है सुमन भजन माला, उस पर आप भजन सुनते होंगे, नहीं सुनते होंगे तो आप ज़रूर यूट्यूब पर सर्च करके सुनिएगा, कबीर सुमन भजन माला। आइए आप, आज हम आपके विचार सुनते हैं, विचारों से लाभ लेते हैं। आप सभी लोग आप साहिब जी के विचार सुनिए और गंभीरता पूर्वक विचारों को श्रवण करिए। बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय।
पुरुष भाई लोग तो जयकारा लगाते ही नहीं हैं, अभी साहेब कहेंगी तो आप सभी लोग जोर से जयकारा लगाएंगे।
प्रेम से बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की, संत समाज की, भक्त समाज की। मंगलमय मंगल करना, मंगल रूप KABIR. ध्यान धरत ना सत सकल, कर्म जनित भव पीर, कर्म जनित भव पीर। परम श्रद्धे param pujya gurudev जी, विरत विवेक संपन्न अर्चनीय वंदनीय संत समाज एवं मेरी साध्वी बहनों, दूर दराज से आए हुए सत्संग प्रेमी आत्मीय बंधुओं एवं भक्तिमयी मेरी माता बहनों, आज हम सबका परम सौभाग्य है कि हम सब अपने इस गुरुधाम में श्री कबीर पारख संस्थान प्रयागराज में आकर के संत गुरुजनों का दर्शन और उनके वाणी विचारों का सुंदर लाभ ले रहे हैं। ये हम सबका परम सौभाग्य है। सचमुच में इसीलिए ये बात कही जाती है कि सत्संग वह संजीवनी बूटी है, इसे जो कोई भी पिएगा उसका तन मन स्वस्थ हो जाएगा। और इसमें उम्र की बात नहीं होती है, हर कोई हर उम्र में पी सकता है और तन मन से स्वस्थ हो सकता है। और बात आती है कि इस, इस सत्संग रूपी संजीवनी बूटी को पीने के लिए न बालक, किशोर, युवा, अ, युवा, बूढ़ा, अधेड़ अवस्था, कोई भी हो, कोई भी अगर इस संजीवनी बूटी को पिएगा तो वह हर उम्र में कारगर सिद्ध होता है। मैं अभी खास युवा वर्ग पर विचार करना चाहूँगी कि आज हमारी युवा पीढ़ी जो है इस सत्संग रूपी संजीवनी बूटी को पीना नहीं चाहते हैं।
वो खाना पीना, खाने पीने और मौज उड़ाने की जिंदगी जीना पसंद करते हैं, क्योंकि आज युवा शक्ति ही, युवा समाज ही हमारे देश, समाज और राष्ट्र के नींव होते हैं। जिस प्रकार से हम सब जानते हैं कि भवन को टिकने के लिए मजबूत नींव की आवश्यकता होती है, इसी प्रकार से राष्ट्र को शक्तिशाली बनाने के लिए, देश और समाज को शक्तिशाली बनाने के लिए युवा शक्ति रूपी नींव की आवश्यकता होती है, क्योंकि युवा हमारे देश के आधार होते हैं। भारत युवाओं का देश है और युवाओं का भारत में अहम भूमिका होती है। इतिहास गवाह है कि भारत की आज़ादी में युवाओं का ही हाथ था, उन्हीं की अहम भूमिका थी। चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, लोकमान्य तिलक और भी वीरांगनाएं हुई है, झांसी की रानी, रानी अहल्यावती, रानी दुर्गावती, झलकारी बाई, कितने ऐसे वीर और वीरांगनाओं ने हमारे देश को आज़ाद किया। तो आज युवा शक्ति ही हमारे देश की महाशक्ति है। लेकिन हम देखते हैं और भी बात कही जाती है कि हमारे देश में युवा जो है 25 करोड़ जनसंख्या में है और हर साल 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस भी मनाया जाता है। कहते हैं कि यह युवा दिवस, अ, 12 अगस्त दो हज़ार, 2000 से ही ये अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। तो सचमुच में वही बात फिर से दोहराऊं कि हमारा देश युवाओं का देश है। लेकिन आज बड़े दुख।
ए, एक, एक मिनट, ये छोटा बच्चा यहाँ पर रो रहा है, ये जिनका भी बच्चा हो इसको यहाँ से लेके जा, चले जाइए। सब लोग एक बार मेरी तरफ ध्यान दें। एक छोटा बच्चा यहाँ पर आया हुआ है और बहुत देर से रो रहा है। ये जिस किसी भी सज्जन माता का ये बच्चा हो, यहाँ से इसको लेके चले जाएं। और आप सबसे भी एक बार निवेदन है कि आप अपने बच्चों को अपने साथ ही रखें, क्योंकि बच्चे जानते नहीं हैं। या फिर एक काम करें, सबके सब अपने बच्चों को बिल्ला जरूर दें और उसके पीछे अपना, उसकी माँ का नाम और अपना पता उस पर लिख दें, ताकि, और मोबाइल नंबर लिख दें, जिससे अगर ये कहीं भी बच्चा खोए तो आपको उस मोबाइल पर कॉल कर दिया जाए और आपको वो बच्चा आसानी से मिल जाए। आए आगे हम विचार श्रवण करते हैं साध्वी सुश्री सुमन साहब के।
बोलिए सदगुरुदेव की जय। कृपया आप सब ध्यान दीजिएगा। मैं कह रही थी कि युवा ही हमारे देश, समाज और राष्ट्र के आधारशिला हैं।
लेकिन आज देखने और सुनने को मिल रहा है और बड़े ही दुख की बात है कि हमारे देश के युवाओं का हाल ही अलग है। आज हमारे देश के युवा सोशल मीडिया में ज़्यादा लीन हो गई है, ज़्यादा प्रभावित हो गई है और अपनी ज़िंदगी केवल शौक और फैशन के लिए जी रहे हैं। इसलिए आए दिन समाज में देख रहे हैं कि हमारा देश और समाज पतन की ओर जा रहा है, क्योंकि, क्योंकि कोई भी व्यक्ति एक अकेला नहीं होता है, वो समाज का, आ, भागी होता है, समाज का एक व्यक्ति होता है। उसकी ज़िंदगी अगर बिगड़ जाती है तो ना जाने कितने लोग उनको देख देख करके ही बिगड़ जाते हैं। सबसे पहले बिगड़ने का कारण है नशा। कहते हैं कि नशा से सदैव दूर रहना चाहिए, चाहे जिस भी उम्र में हो, नशा नशा से तो सदैव दूर रहना चाहिए। और कहीं युवा समाज इस नशा से प्रभावित हो जाए तो कहने की बात नहीं, हम सब अपने आंखों के सामने देख रहे हैं कि कैसे खुद की ज़िंदगी, कैसे देश और समाज बर्बाद हो रही है। इसलिए नशा चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, उसकी आदत अगर पड़ जाती है तो जीवन बर्बाद हो जाता है। कई लोग कहते हैं कि हमारी तो छोटी आदत है, हम तो गुटखा बस खाते हैं, पान, पान खाते हैं, बीड़ी पीते हैं या चाय पीते हैं, ये तो छोटे-छोटे नशा है, इससे क्या होता है, ऐसा लोग कहते हैं। लेकिन नशा तो नशा होता है। और उदाहरण देते हैं कि लोग तो शराब पीते हैं, अफीम खाते हैं, कोकीन पीते हैं और भी बड़े-बड़े ड्रग्स जैसे नशा है वो करते हैं, वो गलत है, ऐसा कहते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, नशा तो नशा है, नशा चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, अगर इसकी आदत पड़ जाएगी तो ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। इसलिए हम देखते हैं कि आए दिन समाज में हमारी युवा पीढ़ी जो है अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करती जा रही है। आज पूरा हॉस्पिटल भरा हुआ है इन्हीं नशा के कारण, आज पूरा जेल भरा हुआ है इन्हीं नशा के कारण। किसी भी हॉस्पिटल में जाओ, शराब जो है किडनी, किडनी खराब कर देती है, गुर्दा खराब कर देती है। किडनी और गुर्दा खराब हो गई तो हॉस्पिटल में ही जाते हैं। तो आज हम देखते हैं हॉस्पिटलों में जाते हैं तो ज़्यादातर जवान लोगों को ही देखा जाता है, किडनी खराब, गुर्दा खराब, कहीं गालों में कैंसर, दांतों में कैंसर, यही सब देखा जाता है। और जेल खाना भी भरा हुआ रहता है। एक बार मैं छत्तीसगढ़ में केंद्रीय जेल है, वहाँ मैं गई थी कि चलो देखते हैं क्या है करके। तो वहाँ हम लोग गए, पाँच छः लोग गए, तो वहाँ पूरा पता वता लिखवाए वहाँ के जो जेलर साहब थे, फिर अंदर घुसे हम लोग। फिर उसके बाद जेलर साहब खुद अपने साथ में पूरा जेल खाना घुमाए। तो वहाँ लगभग 214 कैदी थे और एकदम जवान जवान भाई लोग थे। ऐसा लगता था मानो हॉस्टल में पढ़ने के लिए आए हों, सुबह सुबह का समय था, नहाने के लिए लाइन लगी हुई थी, एकदम जवान जवान लोग थे। मैं जेलर साहब से पूछी कि सर जी ये लोग क्या अपराध किए होंगे? तब जेलर साहब कहने लगे कि वो गाली दे के कहे कि इन लोगों को और का, और क्या चाहिए, अच्छा बाइक चाहिए, अच्छा बाइक चाहिए, अच्छा मोबाइल चाहिए, और यही सब नहीं मिलता है तब मार काट करते हैं, अत्याचार करते हैं, हिंसा करते हैं, यही सब कांड करते हैं। तो आज हम देखते हैं कि इस नशा के चक्कर में पूरा हॉस्पिटल भरा हुआ है, पूरा जेल खाना भरा हुआ है। अगर हम अपनी ज़िंदगी को नहीं समझेंगे तो देश और राष्ट्र के बारे में क्या हम सोच सकते हैं। इसलिए मेरा निवेदन है कि इस नशा से दूर रहे। नशा नशा होता है, इसलिए कोई भी नशे की आदत ना हो, क्योंकि जीवन में एक नशा आता है तो धीरे-धीरे सारे नशा जो हमारे जीवन में उतरने लगते हैं। और एक अगर हम सद्गुण जीवन में अपनाते हैं तो धीरे-धीरे सद्गुण हमारे जीवन में आने लगते हैं। सदगुरु कबीर साहिब जी ने भी कहा है, बढ़वत बढ़ी घटावत छूटी। हम जितना बढ़ाते हैं उतना बढ़ता जाता है और जितना हम घटाते हैं उतना घटता जाता है। तो नशा से दूर रहना चाहिए। दूसरा है अश्लीलता। आज समाज में हम देख रहे हैं कि युवाओं की दशा बिगड़ती जा रही है। उसका आज मुख्य कारण यह भी कह सकते हैं कि मोबाइल है। हमारे सोशल मीडिया में यह मोबाइल भी आता है। तो मोबाइल में अब टीवी होती थी तो चार लोग बैठ के देखते थे तो गलत चीज़ तो नहीं देखते थे, लेकिन आज सबके हाथ में मोबाइल हो गया है तो क्या देख रहे हैं क्या सुन रहे हैं पता ही नहीं चलता है। तो आज हम देखते हैं कि अगर कोई मोबाइल हाथ में रखे हैं और कोई अश्लील गाना, अश्लील दृश्य देख रहा है, सुन रहा है, तो उसको कोई देख सुन भी नहीं सकता, कोई जान भी नहीं सकेगा। और अगर उसी तरह से बराबर वो देखता सुनता रहेगा तो निश्चित है उसका दिलो दिमाग जो है बर्बाद होगा ही। और आज इसी का दुष्परिणाम हो रहा है कि आज हमारी महिलाएं हैं, युवतियां हैं, जो बच्ची ठीक से इस धरती पर पैर भी नहीं रख पाई हैं, दो साल, तीन साल, चार साल की बच्चियों के साथ कितना शोषण हो रहा है, रेप हो रहा है। तो ये सब कारण क्या है? यही अश्लीलता है। देखना, सुनना, गलत देखना, गलत सुनना, यही सब कारण है। इसलिए इस मोबाइल, मोबाइल तो मोबाइल है, कोई भी चीज़ ना अच्छी होती है ना बुरी होती है। मोबाइल कितनी काम की चीज़ है। आप बैंक का काम कर सकते हैं, टिकट बना सकते हैं, और भी, अ, ज़रूरी काम इसमें हम करते हैं। या कोई भी संतों के, अ, कई लोग यहाँ भक्त लोग कहते हैं कि हम मोबाइल में प्रवचन सुनते हैं, भजन सुनते हैं, ऐसी बात कहते हैं। तो कितने काम की चीज़ है ये मोबाइल जो है, बहुत बड़ी काम की चीज़ है। ये मोबाइल एक प्रकार से वरदान है।
लेकिन इसका दुरुपयोग, दुरुपयोग अभिशाप भी बन सकता है। ये बहुत बड़ी काम की चीज़ है, लेकिन अगर हम काम में नहीं लेंगे तो ये बहुत बड़ा कांड भी करा देता है। मैं तो सोचती हूँ कि आज लोग जो हैं दूसरे को दोष देते हैं, सरकार को दोष देते हैं कि सरकार ये नहीं कर रही है, वो नहीं कर रही है, कुछ कानून नहीं बना रहे हैं, लेकिन लोग अपने, अ, खुद से बिगड़ते हैं। माता-पिता के कुछ संस्कारों से कहा जाए और खुद के कुछ संस्कारों से अपने आदत और आचरण को बिगाड़ लेते हैं, और आदमी जो है समाज को दोष देते हैं, सरकार को दोष देते हैं। तो इसलिए इस अश्लीलता से भी ऊपर उठें, ताकि ये जो, ये जो गलत काम हो रहा है वो ना हो। एक-एक व्यक्ति अगर सुधरेगा तो निश्चित है धीरे-धीरे सब लोग सुधर जाएंगे। इसलिए दुनिया को ना देखें, खुद के जीवन को देखें, खुद को सद्गुण सदाचार की ओर ले जाएं। ऐसे लोगों की संगत ना करें जिससे हमारा जीवन बर्बाद हो, क्योंकि ये कुसंगत बहुत बड़ा रोग होता है। भर्तृहरि जी ने कहा है कि मक्खी के सिर में विष होता है, सर्प के दांत में विष होता है और बिच्छू के पूंछ में विष होता है, लेकिन ये जो कुसंगी होते हैं उसके हर अंग अंग में विष होता है, कभी भी किसी अंग से डस सकते हैं। इसलिए आप अपने जीवन को सुंदर बनाना चाहते हैं तो आज के चकाचौंध से दूर रहिए, क्योंकि सुख और शांति जो है ये चकाचौंध से लौटने में ही आती है। तो खास मैं युवा भाइयों से कहना चाहती हूँ कि वही बात मैं फिर से दोहराऊं कि युवा ही हमारे समाज के आधारशिला होते हैं, और वही अगर बर्बाद हो जाए तो हमारे देश, समाज और राष्ट्र का क्या होगा, इसका हम सहज अनुमान लगा सकते हैं। इसलिए इस अश्लीलता से ऊपर उठें। तीसरी बात है जुआ। जुआ से भी आज हम देखते हैं कि हमारा खुद का जीवन, देश और समाज कितना बिगड़ रहा है। कहते हैं महाभारत जो युद्ध, महाभारत युद्ध हुआ उसमें जुआ का ही यही कारण था। कहते हैं महाभारत युद्ध अगर नहीं होता तो हमारे देश का नक्शा ही कुछ और होता। कितने धन जन की हानि हुई, ये जुआ के कारण ही हुआ। तो इसे, इससे भी दूर रहना चाहिए। हमारे भारतीय भाषा में इसे यक्ष क्रीड़ा कहते हैं, और ये पुराने, पुराने काल से चला आ रहा है, वैदिक काल से चला आ रहा है, और आज तो ये पॉपुलर गेम हो गया है, एकदम लोगों के लोकप्रिय ये खेल हो गया है, और लोग सहज ही, अ, जुआ जैसे खेल को खेलते रहते हैं और अपने घर, जमीन, ना जाने कैसी कैसी चीज़ जो है बिक जाती है। इसलिए मेरे युवा भाइयों से ये निवेदन है कि ये जुआ जैसे रोग से भी आप दूर रहिए। यह जीवन बहुत ही अनमोल है। आप देश और समाज के लिए क्या नहीं कर सकते हैं। अब कहते हैं ना, इसीलिए कहते हैं अगर आप ठान लो तो तारे गगन के तोड़ सकते हो, और अगर आप ठान लो तो तूफान का पथ मोड़ सकते हो, और अगर आप ठान लो तो विश्व के इतिहास में सुयश का एक नव अध्याय भी जोड़ सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं कि आप समाज सुधारक बने, आप अपने जीवन को सुधारें, अपने घर परिवार को सुधारें, इतना ही बहुत है। तो यही मेरा निवेदन है कि आप अपने जीवन को समझें, इस शराब जैसे नशा से दूर रहें, अश्लीलता से दूर रहें और जुआ जैसे जो गलत खेल है उससे भी दूर रहें और खुद के जीवन को संवारें, साथ साथ देश और समाज और राष्ट्र को संवारने में भी सहभागी बने। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को यहीं विराम करती हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
बोलिए सदगुरुदेव की जय। बहुत सुंदर विचार अभी हम सभी लोग श्रवण कर रहे थे। युवा पीढ़ी के लिए जो साहिब जी ने दिशा निर्देश किया, युवा पीढ़ी को तैयार करने वाला होता कौन है? ये माता पिता। आज का युग हो, चाहे पहले का युग हो, चाहे आने वाला युग हो, जब तक माता पिता अपनी जिम्मेदारी नहीं समझेंगे, अर्थात बिगड़ने का मेन कारण क्या है? देह बुद्धि, भोग बुद्धि। जब तक आत्म बुद्धि और त्याग की भावना, समाज की सेवा, परोपकार की भावना नहीं आएगी, सहयोग की भावना नहीं आएगी, समर्पण की भावना नहीं आएगी, तब तक किसी क्षेत्र में सुधार नहीं हो सकता है। इसलिए आवश्यकता है प्रत्येक मानव को सुधारने की, प्रत्येक मानव को अपनी जिम्मेदारी को सचोटी पूर्वक, सावधानी पूर्वक, समझदारी पूर्वक निभाने की। यह जो मानव का शरीर मिला है, इसमें तो किसी को संदेह नहीं होगा। जितने लोग हम सब यहाँ बैठे हैं, सबको पता है कि हम सब मानव शरीर को प्राप्त हो चुके हैं। किसी को संदेह है क्या? किसी को नहीं। और मानव शरीर को सुंदर संस्कार कहाँ से मिलते हैं? प्रथम शिक्षिका हमारी माँ होती है, पिता होते हैं, परिवार के लोग होते हैं, समाज के लोग होते हैं, साहित्य होता है।
दूसरा बताया जाता है कि जब बच्चा कुछ समझने लगता है, योग्य हो जाता है, एक गुरु के सानिध्य में जाता है। पहले का समय था, गुरुकुल था, वहाँ पर हमने जो देखा कि राम और कृष्ण इस संसार के दो महापुरुष जिनके महाभारत और रामायण ग्रंथ बने हुए हैं, वे भी गुरु के ग्रह अर्थात गुरु के आश्रम जाते हैं और विद्या प्राप्त करते हैं। वहाँ पर बहुत सुंदर विद्या के साथ-साथ संस्कार भी दिया जाता है, किसी प्रकार की ऊंच नीच की भावना नहीं। गुरु की सेवा में चाहे एक गरीब ब्राह्मण का बच्चा हो, चाहे राजा महाराजा क्षत्रियों का बच्चा हो, सब एक समान वन से लकड़ी लाते हैं, आश्रम की सफाई करते हैं, गुरु और गुरु माता की सेवा और आज्ञा का पालन करते हैं। दुख सुख में कैसे धैर्य पूर्वक, सहनशीलता पूर्वक, वीरता पूर्वक कैसे सत्य को, क्षमा को, शील को, विवेक को, विचार को, सहनशीलता को धारण करते हुए जीवन में आगे बढ़ना है, ये सारी शिक्षा 15-16 वर्ष की उम्र में ही बच्चे को माता-पिता के द्वारा, समाज के द्वारा, गुरु के द्वारा प्राप्त हो जाती थी। और उन्हीं संस्कारों की वजह से महाराज श्री राम को कहा गया कि कल सुबह आपका राज तिलक होना है, और रात भर में ही सब कुछ बदल जाता है। पूरी अयोध्या में तैयारी चल रही है कि सुबह राम का अभिषेक होगा, राजा बनाया जाए-, जाएगा, अयोध्या का राजा। और सुबह पता चलता है कि नहीं, राजा नहीं, इनको तो 14 वर्ष का वनवास हुआ है। और वनवास भी ऐसा नहीं, तापस वेश विदे विशेष उदासी, और 14 बरस राम वनवासी। तपस्वियों का भेष लेकर के, कुछ लेकर के नहीं जाना है। दशरथ जी के प्रिय पुत्र राम, ऐसा ना हो कैकेयी की जब बुद्धि पलटी तो मंथरा ने पूरा पढ़ा दिया था। मैं आप लोगों को जो मुझे सुनते हैं जानते हैं, इस पर से मैं काफी बोला करती हूँ कि कि कैकेयी की बुद्धि कैसे पलटती है। आप रामायण पढ़िए, सदगुरु कबीर साहेब के जो बीजक है और भी ग्रंथ हैं उसको पढ़िए, सभी महापुरुषों की वाणी पढ़िए और उससे सार ग्रहण करिए। संसार का कोई भी मत पंथ संप्रदाय या पूजा पाठ व्रत उपवास कुछ भी गलत नहीं है, बस हमारी सोच गलत हो गई है, हम कहीं से सार नहीं ले पाते हैं। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं, सार सार को गही रहे थोथा दे उड़ाए। साधु को कैसा चाहिए, सज्जन को कैसा चाहिए, समझदार को कैसा होना चाहिए? साधु ऐसा चाहिए जैसे सूप सुभाए, सार सार को गही रहे थोथा दे उड़ाए। रामायण में कैकेयी की बुद्धि तब पलटती है जब भरत और शत्रुघ्न अयोध्या में नहीं रहते हैं। भरत है सत्संग और शत्रुघ्न है संयम। जिस व्यक्ति के जीवन में सत्संग नहीं, संयम नहीं, उसके जीवन में कुसंग रूपी मंथरा का आगमन हो जाता है। कुसंग रूप संसार है, ताते नेम बनाओ, सत्संगति आधार दे साधन में ठहराओ। बाहर कुसंग पदार्थ प्राणी, जड़ चेतन मिली दुर्मति दाह, साथे कुसंग देह मन इंद्री, अंदर कुसंग कामना चाहे। बहुत कुसंग है, सर्वत्र कुसंग का वातावरण पसरा हुआ है, फैला हुआ है। बच्चा जन्म लेता है और जन्म लेते ही माया में लिप्त हो जाता है। रामायण में भी बताया गया है, महाभारत में भी बताया गया है, सदगुरु कबीर साहेब भी कहते हैं, संसार के जितने महापुरुष हैं सभी ने कहा माया महाठगनी हम जानी। ये माया से कैसे बचें? कहें ही KABIR ते उबरे जाही न मोह समाए। तो कुसंग करेंगे तो मोह से बचने का कोई उपाय नहीं है। आज हम सत्संगत में आए हुए हैं, यहाँ पर बैठे हैं। मैंने कहा शिक्षा पर से, संस्कार पर से, विविध विषयों पर थोड़ा-थोड़ा मुझे बोलना है। जैसे कोई बीज दे देता है ना, तो बीज को जब हम, बीज तो बहुत छोटा होता है, लेकिन बीज को जब जमीन में बो देते हैं और खाद पानी डालते हैं, उसकी खरपतवार को निकालते हैं, तो वही बीज एक वृक्ष बनता है और वृक्ष से बहुत सारे फूल, फल और घनी छाया मिलती है। ये सत्संग भी, अभी इतनी साध्वियां बैठी हैं, अभी संत भी सुनाएंगे, गुरुदेव जी का भी हमें सुनना है, तो थोड़ा-थोड़ा समस्त प्रकार के बीज आपको मिलेंगे। इस बीज को आप ले जाइए और अपने जीवन में इस संस्कार रूपी बीजों को बोइए।
और संयम के द्वारा, साधना के द्वारा, सेवा स्वाध्याय के द्वारा, आत्मचिंतन के द्वारा इस बीज को आप पुष्पित पल्लवित करिए। फिर देखिए आपके जीवन में क्या मिलता है। जिस मानव जीवन को प्राप्त करने के बाद काम जो करना चाहिए, वही काम करने के लिए हम यहाँ बीज लेने, आप किसान होंगे, बहुत लोग यहाँ किसान होंगे, बिजनेस व्यापारी होंगे, तो अपने से तो बिजनेस व्यापार या किसानी नहीं कर पाते। हम कहीं बीज लेने जाते हैं, कहीं सामान लेने जाते हैं, दूसरे से लेन देन होता है, तब अपना धंधा बिजनेस व्यापार चलता है। ये भी एक बिजनेस व्यापार है। संत भी एक बिजनेस व्यापार करते हैं, स्वयं संत गुरुजनों से ज्ञान लेते हैं और फिर वही अपने जीवन में धारण करने के बाद जो उन्हें अनुभव होता है, ये परंपरा चलती रहती है। पुस्तकों के माध्यम से, प्रवचनों के माध्यम से, ऐसे सत्संग के माध्यम से। आजकल अभी साहब कह रहे थे यूट्यूब, यूट्यूब के माध्यम से कितने लोग कहते हैं साहब दिन की शुरुआत हम सत्संग से करते हैं। तो आप दिन की शुरुआत, मैं हमेशा कहती हूँ, जो दिन की शुरुआत सत्संग से करता है और जीवन की शुरुआत अच्छी संगत से करता है, उसका जीवन कभी बिगड़ नहीं सकता है, उसका जीवन कभी निरर्थक नहीं हो सकता है, उसका मानव जीवन सफल और सार्थक हो जाता है। तो चौदह वर्ष का वनवास मिलता है, लेकिन राम दुखी नहीं होते, क्योंकि बचपन से वो संस्कार मिला हुआ था। तीनों माताओं में बड़ा प्रेम था। अयोध्या का जो वातावरण था, बड़ा सुंदर चित्रण है, कहने का समय नहीं है। ऐसा माहौल बनाइए। मैं तो ये कहती हूँ कि सत्संग पंडाल में नहीं होना चाहिए, सत्संग घर घर में और सबके अंतःकरण में होना चाहिए। जैसे KABIR साहब कहते हैं, संतो घर में झगड़ा भारी, इसी प्रकार से सबके अंदर सत्संग होना चाहिए। पति पत्नी जब बैठे आपस में चर्चा करें तो मधुर वार्तालाप होना चाहिए, शिकायत नहीं, तना तनी की वातावरण नहीं होना चाहिए। वहां भी प्रेम से, समर्पण भाव से, यदि कोई गलती हो गई है, किससे गलती नहीं होती, स्वीकार करने में कौन सी बड़ी हानि है। आप छोटे नहीं बन जाएंगे। सबसे गलती होती, सबसे अपराध हो जाता है, उस अपराध को पहले स्वीकार करना सीखिए। जब तक स्वीकारेंगे नहीं, सुधार नहीं होगा। तो जब हम स्वीकार कर लेते हैं, सुधार हो जाता है, तो पति पत्नी जब चर्चा करते हैं तो सत्संग बन जाता है। पिता पुत्र जब चर्चा करते हैं तो सत्संग हो जाता है। एक दिन की बात है, एक दिन लड़का जवान हो गया, पिता से कहता है, पिताजी इतने वर्ष हो गए तुम्हारे आपके साथ भोजन करते हुए, कल से मैं आपके साथ भोजन नहीं करूंगा। पिता कहता है, बेटा कोई बात नहीं, आप मेरे साथ भोजन नहीं करेंगे, कल से मैं आपके साथ भोजन कर लूंगा। यही है सत्संग। पत्नी कहती आज तक कुछ सामान लाते तुमसे बनता ही नहीं, टमाटर लाए, उसके ऊपर गोभी, आलू, भाटा रख लिए, टमाटर फूट गए। किसी वस्तु का चयन करना नहीं जानते, कुछ आता ही नहीं, कुछ करना ही नहीं जानते। पति कहता है बिल्कुल सही कह रही। बच्चे कहते पिताजी माँ ऐसा कह रही, आप कुछ बोल नहीं रहे। पिता कहता है आपकी मम्मी सही कह रही। बच्चों ने कहा कैसे? कहा मुझे चयन करना कहाँ आता है, यदि चयन करना आता तो मैं तुम्हारी मम्मी को घर में थोड़ी लाता। यदि चयन करने का सही तरीका मुझे आता तो मैं तुम्हारी मम्मी को अपने घर में लेकर के ही क्यों आता। लड़ाई झगड़ा करते हैं, शिकायत करते हैं, अपने जीवन को नहीं बदल पाते, परिवार को नहीं बदल पाते, आसपास के माहौल को नहीं बदल पाते। कंठी बांधे बरसों हो गए, बीसों साल। कहते हैं ध्यान शिविर हर साल अटेंड करते हैं, सत्संग हर साल जाते हैं। हम sadguru abhilash saheb ji के शिष्य हैं। क्या सीखा sadguru abhilash saheb ji से? इतना बड़ा समाज, कल गुरुदेव जी कितना बोल रहे थे हमारे परम पूज्य सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी के बारे में। और हम अपने जीवन में यदि अपने घर को, अपने गांव को, अपने जीवन को अयोध्यामय नहीं बना लेते हैं, सत्संगमय नहीं बना लेते हैं, महाभारत करते हैं। किसी ने पूछा क्या पढ़ते हो? कहा रामायण। कहे करते क्या हो? कहे महाभारत। क्या सीखा हमने रामायण से? ये रामायण और महाभारत दोनों ग्रंथ हैं, दोनों में बहुत बड़ी शिक्षा है। यदि आप संसारी जीवन जीते हैं तो रामायण और महाभारत पढ़िए। यदि आत्म कल्याण करना चाहते हैं तो संतों की वाणी सुनिए, सदगुरु कबीर साहेब की वाणी सुनिए, संसार के अन्य महापुरुषों की वाणी सुनिए और जीवन को सुंदर बनाइए, निखारिए, सजाइए, संवारिए, तभी यह मानव जीवन सफल हो सकता है, सार्थक। ये आयोजन जो हुआ है, संत लोग कब से लगे हुए हैं, कितना परिश्रम। यहाँ पर सभी संतों का स्वास्थ्य ठीक नहीं था, लगभग लगभग। चिकनगुनिया आपने सुना होगा, कितना खतरनाक रोग, हड्डी हड्डी को तोड़ देता है। फिर भी आप हम सबको लाभ पहुंचाने के लिए उन्होंने इतना परिश्रम किया। मैं सुनती रहती हूँ, जहाँ रहती हूँ रूम में, इतना बोलते हैं लोग, इतना बोलते हैं, वाणी का संयम नहीं। कम मनन और चिंतन करेंगे। हजरत मोहम्मद ने हसी हदीस में कहा कि जो दुनिया से उदास रहता है और जो मौन रहता है उसकी संगत करिए। हम सबको ऐसा बनना है कि हम मौन रहें, उदास रहें। क्या है संसार में? यह संसार सकल है मैला, राम गहे ते सूचा, कहीं KABIR राम नहीं छाड़ो, गिरत परत चढ़ी ऊंचा। हमको ऊपर उठना है, काम भोग से राममय जीवन बनाना है। सदगुरु कबीर साहब पूछते हैं, कोई राम रसिक रस पियोगे, और पियोगे तो क्या होगा? पियोगे युग जियोगे, फिर मृत्यु नहीं होगी हमारी। हम सब अमरता चाहते हैं, हम सब दुखहीनता चाहते हैं, हम सब स्वतंत्रता चाहते हैं। कौन व्यक्ति हाथ ऊपर खड़ा करके बताए कि हम स्वतंत्रता नहीं चाहते?
लेकिन हम मन इंद्रियों की गुलामी छोड़ना नहीं चाहते। कौन नहीं चाहता कि हम अमरता चाहते हैं, मृत्यु नहीं चाहते। वो तो दुखी होकर के, बेबस लाचार होके कहते हैं मरना पड़ेगा, सबको जाना है। खुशी से कोई कहता है मरना पड़ेगा, हमको जाना है? कोई नहीं कहता। ALLAHABAD जाना बड़ी खुशी से कहते हैं, सत्संग में जाना है, शादी में जाना है, नागिन डांस करना है साले की शादी में, बड़ी खुशी से कहते हैं। लेकिन मरना है कौन कहता है बड़ी खुशी में? कोई नहीं कहता। तो मरना हमें, हम दुख से स्वीकार करते हैं, लेकिन अमरता मिल सकती है। हमारी आत्मा में अमरता है, उस आत्मा को पहचानें। दुखहीनता हम सब चाहते हैं, कोई नहीं चाहता कि हमारे जीवन में दुख हो, लेकिन हम दुख की बोनी कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, इन विविध विषयों पर हम चर्चा सुनेंगे। समय बहुत हो चुका है। आइए मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ और कबीर साध्वी आश्रम नावागांव कचना से, छत्तीसगढ़ से हमारी परम पूज्य सुश्री साध्वी SAMATA साहेब जी विराजमान हैं। आपके चरण कमलों में मैं विनम्र प्रार्थना करती हूँ कि आप सब, आप भी हम सभी को अपने गंभीर विचारों से लाभान्वित करने की महान कृपा करें। आप सभी लोग जोर से जयकारा लगाएंगे, बोलिए सदगुरुदेव की।
प्रेम से बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय, सदगुरु श्री अभिलाष साहेब की जय, संत समाज की जय, भक्त समाज की जय। परम श्रद्धेय param pujya gurudev जी, वंदनीय संत समाज, यहाँ पर उपस्थित सम्माननीय धर्मानुरागी आत्मीय बंधुओं, भक्ति के स्रोत ममतामयी माताओं, भाइयों एवं बहनों, सदगुरु कबीर साहेब जी का एक पद है और उसकी अंतिम पंक्ति है, उसी के आधार पर मैं अपना विचार प्रस्तुत करने जा रही हूँ। सदगुरु कबीर साहेब जी ने कहा है, कहाँ ही कबीर कासो कहो सकलो जग अंधा, सांचा से भागा फिरे झूठे का बंदा।
सदगुरु कबीर साहब जी कहते हैं, कहीं KABIR मैं कासो कहूँ, मैं किसे कहूँ, सकलो जग अंधा। सारा संसार विवेकहीन बने हैं, अंधे बने हुए हैं, विवेक ही नहीं करते कि सत्य क्या है, असत्य क्या है। जड़ और चेतन का यथार्थ बोध नहीं है। यही कारण है कि सारा संसार अंधविश्वास में, पाखंड में और झूठी मान्यताओं में भटक रहा है। कहते हैं ईश्वर के बिना पत्ता नहीं हिलता, ईश्वर के बिना पत्ता नहीं हिलता। तो ईश्वर कहाँ कहाँ पत्ता हिलाने के लिए जाते होंगे? घनघोर जंगल हैं, बड़े बड़े घाटी हैं, पहाड़ पर्वत हैं, कहाँ कहाँ भगवान पत्ता हिलाने के लिए जाते होंगे? किसने देखा है पत्ता हिलाते? किसी ने नहीं देखा। यही कारण है कि लोग जो है ईश्वर का पता लगाते लगाते अपना पता भूल गए। ईश्वर का पता लगाते लगाते अपना पता भूल गए और करोड़ों लोग आज तक लापता हैं, उनका कोई पता नहीं है। उसमें हम लोग भी शामिल हैं, उसी लाइन में हम लोग भी लगे हुए हैं, बस ईश्वर का पता लगा रहे हैं। एक दिन भी हम लोग भी ऐसे लापता होंगे कि हम हमारा कोई पता नहीं लगा पाएगा, हम अपना पता भूल रहे हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपना पता लगाएं, खुद में खुदा को ढूंढें, खुद में खुदा को ढूंढें। सदगुरु कबीर साहब जी ने कहा है, जो तिल माही तेल है, जो चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग। वो खुदा, वो परमात्मा, वो ईश्वर कहीं बाहर नहीं है, वो तो सबके घट में है। मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। न मैं मंदिर में हूँ, न मस्जिद में हूँ, न मैं किसी तीर्थ, न किसी व्रत में हूँ, मैं तो तुम्हारे पास में हूँ। बस मन को अंतर्मुख करने की आवश्यकता है, लेकिन मनुष्य भूले हुए हैं। और अधिकांशतः आजकल शिव पुराण की होड़ लगी हुई है और शिव पुराण के माध्यम से जो माता बहनें हैं पूजा पाठ में लगी हुई हैं। और वहाँ फार्मूला क्या है शिव पुराण में? एक लोटा जल और सारी समस्याओं का हल। एक लोटा जल और सारी समस्याओं का हल। आज तक किसी के घर की समस्याओं का हल नहीं हुआ है। सास और बहू में लड़ाई हो ही रही है, भाई भाई में अभी भी अनबन है, पिता और पुत्र एक दूसरे के चेहरा देखना पसंद नहीं करते, तो आपका ये एक लोटा जल कहाँ सार्थक हो रहा है? यदि उसी जल को आप अपने सास ससुर को पिलाइए प्रेम से, माता पिता को पिलाइए, भगवान खुश हो जाएगा, अंदर बैठा परमात्मा खुश हो जाएगा। आपका फार्मूला गलत है, इसी कारण आप जो है अपने घर में कितना ही पूजा पाठ कर लें, शिवलिंग की स्थापना कर लें, रोज जल चढ़ाएं, कोई फायदा होने वाला नहीं है। असली देवी देवता हमारे घर में है, माता पिता के रूप में, सास ससुर के रूप में, बड़े बुजुर्गों के रूप में, संत महात्मा के रूप में। आप उनकी सेवा करिए, उनकी पूजा करिए, आपका पूजा सार्थक हो जाएगा। आप पत्थर में पानी डाल रहे हैं और जो जिंदा इंसान है उनके प्रति घृणा और नफरत पाले हुए हैं, तो आपका पूजा सार्थक होने वाला नहीं है। इसलिए असली चीज को समझिए। गणेश जी की पूजा किए 11 दिन तक, और बेचारे गणेश भगवान को आप ग-, नदी में ले जाकर के विसर्जन कर दिए, ठंडा कर दिए, आपका पूजा सार्थक कहाँ हुआ? और गणेश जी आपको श्राप दे रहे हैं कि 11 दिन तक पूजा किए और 12वें दिन मुझे नदी में विसर्जित कर दिए, वही आपको श्राप दे रहे हैं, इसी, इसी कारण आप लोग भटक रहे हैं। अभी देवी माँ को आप 9 दिन तक उनके नाम पर व्रत उपवास किए और 11वें दिन उसे विसर्जित कर दिए नदी में, और उसके नाम पर आप मुख पर पशुओं की हत्या करके आप कह रहे कि देवी माँ का प्रसाद है। कौन से धर्म ग्रंथ में लिखा है कि किसी देवी या देवता के नाम पर किसी मुख पशु की हत्या करना? किस ग्रंथ में लिखा है? कहाँ लिखा है? ये मनुष्य की बनाई झूठी मान्यता है, झूठे आडंबर है, ये पाखंड है। जब तक हम इससे बचेंगे नहीं, जब तक हम विवेक नहीं करेंगे, PARAKh नहीं करेंगे, तब तक हम इस तरह अंधविश्वास में भटकते रहेंगे। एक घटना है, एक टीचर विद्यार्थियों को पढ़ा रहे थे तो एक चुटकुला सुनाए और कहे कि बच्चों, बिल्ली, चूहा और मनुष्य, इसमें मूर्ख कौन है? टीचर ने विद्यार्थियों के सामने प्रश्न किया कि चूहा, बिल्ली और मनुष्य में मूर्ख कौन है? बच्चे चुप, कोई जवाब ही नहीं। टीचर कहने लगे कि कुछ, कुछ तो बताओ, सही गलत कुछ भी तो उत्तर दो। लेकिन सभी बच्चे चुप। एक छोटा सा बच्चा पीछे बैठा हुआ था, वो धीरे-धीरे हाथ उठा रहा था। तो टीचर कहने लगे कि हाँ हाँ बेटा बताओ, जो भी आ-, तुम्हारे मन में हो उत्तर दो, बताओ। तो बच्चा खड़ा होकर कहने लगा कि सर, चूहा, बिल्ली और मनुष्य में मूर्ख मनुष्य ही है।
चूहा, बिल्ली और मनुष्य, इसमें मूर्ख मनुष्य ही है। तो टीचर ने कहा कि बताओ कैसे मनुष्य मूर्ख है? तो वो बच्चा कहने लगा कि सर, हर घर में फोटो टंगा रहता है, भगवान का फोटो टंगा रहता है, गणेश जी का, दुर्गा जी का फोटो टंगा रहता है, और उसमें गणेश जी की फोटो में टंगा रहता है, फोटो टंगा रहता है, उसमें रहता है गणेश, चूहा की, चूहा की भी फोटो रहती है, उसमें भोग लगा रहता है लड्डू का। तो रात में जब चूहा निकलता है तो फोटो को भी देखता है, लेकिन उस लड्डू को वो डुप्लीकेट समझकर उसे खाता नहीं है। और बिल्ली भी घूमती रहती है, वो भी उस फोटो को देखती है बिल्ली, लेकिन चूहे को डुप्लीकेट समझकर उसे झपटती नहीं है, उसको खाती नहीं है। लेकिन मनुष्य ऐसा मूर्ख है कि उस फोटो को ओरिजिनल समझकर उसके सामने अगरबत्ती घुमाता है, पूजा करता है और कहता है अंधन को आंख दे तो कोढ़िन को काया, बांझन को पुत्र दे तो निर्धन को माया। आज तक किसको मिला है? किसकी झोली भरी है पूजा पाठ करने से? बिना मेहनत किए, बिना परिश्रम किए कुछ भी मिलने वाला नहीं है। इसलिए हम मूर्ख न बने, विवेकी बने, पारखी बने। इसलिए कहा गया है कि यदि भगवान से न्याय मिलता तो बड़े-बड़े न्यायालय न होते। सरस्वती की पूजा करने से किसी को यदि विद्या मिलती तो बड़े-बड़े विद्यालय न होते। किसी की दुआ से किसी का रोग ठीक हो जाता तो बड़े-बड़े औषधालय न होते। और बिना कर्म किए किसी का यदि भाग्य चमकता तो बड़े-बड़े कार्यालय न होते। ये मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा ये तो दलालों की निजी दुकानों है बंधुओं। यदि इससे किसी का काम बनता तो पारखी संतों के सत्संगालय न होते। हम पारखी बने, विवेकी बने, सत्य असत्य क्या है इस पर हम विवेक करें। इसलिए हम इस ज्ञान की गंगा में आए हुए हैं, ज्ञान सरिता में आए हुए हैं। अपने अंदर के जो कालिमा है, अंधकार है, आडंबर है, पाखंड है, उसे धोकर हम अपने जीवन को निर्मल और पवित्र बनाएं। अपने जीवन को हम ज्ञान से आलोकित करें, जीवन धन्य हो जाएगा। हम अपने जीवन का सुंदर निर्माण करें। बस इतना ही कहकर मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
की जय। बोलिए सदगुरुदेव की जय। बहुत सुंदर विचार अभी हम श्रवण कर रहे थे। अभी एक भजन बहुत चल रहा है, चल रहा था शिवरात्रि में, एक लोटा जल सारी समस्याओं का हल, बोलो ओम नमः शिवाय, सारे दुखों का उपाय। न किसी को तुम सताओ, न किसी का दिल दुखाओ, न किसी की लो तुम हाय, बोलो ओम नमः शिवाय। बहुत अच्छा भजन है। मैंने कहा न सताओ, न दुखाओ, न किसी की हाय लो, ये है काम की बात। एक लोटा जल चढ़ाने से यदि आपके अंदर ये बुद्धि आती है कि किसी को सताना नहीं चाहिए, दुखाना नहीं चाहिए, किसी की हाय नहीं लेनी चाहिए, तो शंकर जी पे जल चढ़ाना गलत नहीं है। असली काम होना चाहिए। ये जितने भी देवी देवता बनाए गए हैं, पेड़ पहाड़ हम पूजते हैं, नदियों की परिक्रमा और स्नान करते हैं, इसके पीछे रीजन एक ही है कि हमारी बुद्धि में चेतनता आए, कोई सुधार आए।
हम सताना, दुखाना, किसी का हक छीनना, लूटना, मारना, कहते हैं कि कण कण में भगवान है, घट घट में भगवान है। कोई कण कण में कहता है, कोई घट घट में कहता है, कहाँ बुरा है? यदि सच में ऐसा मानते हो तो फिर अपराध रुक जाने चाहिए। जितने भी अपराध होते हैं, हिंसा, हत्या, व्यभिचार, लड़ाई, झगड़ा, सब समाप्त हो जाने चाहिए। यदि ओम नमः शिवाय कहने से आपका कल्याण हो रहा, दुख दूर हो रहा है, तो वाल्मीकि जो रत्नाकर थे उन्होंने तो राम राम भी नहीं कहा था। क्या कहा था? उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। उन्होंने तो राम राम भी नहीं कहा था। सबरी ने कोई मंत्र का उच्चारण नहीं किया था, केवल एक काम किया था। और यही काम करने के लिए ओम नमः शिवाय या माला का जाप या संध्या पाठ या जितना भी हम करते हैं, ये सत्संग में भी हम आए हैं ना, यदि ये काम नहीं किया तो ये सत्संग में आना भी व्यर्थ हो जाएगा। कबीर पंथी कहलाना, KABIR को हमें अपना गुरु मानते हैं, एक गुरु मानना भी व्यर्थ हो जाएगा। क्या है वो काम? निर्मल मन हो तो रघुनायक सबरी के घर आए, श्याम सूर की बाह पकड़ कर साग विदुर घर खाए। इस पर हमने नहीं विचारा, इस पर तुमने नहीं विचारा, कैसे आएंगे भगवान, कैसे आएंगे भगवान। तुमने आंगन नहीं बुहारा, तुमने आंगन नहीं बुहारा, कैसे आएंगे भगवान, कैसे आएंगे भगवान। रामायण भी कहती निर्मल मन, आप सब जानते हैं, बस संकेत किया जा रहा है। बहुत सुंदर विचार हम सबके अंदर, जितने भी ये बैठे हैं, गुरुदेव जी कहा करते थे ये देवी हैं और ये देवता हैं, आत्मा ही परमात्मा, पवित्र कर्म ही पूजा है। जहां जहां डोलूं सो परिक्रमा, जो कुछ करूं सो पूजा, जब सोबूं तब करूं दंडवत भाव मिटाऊं दूजा। एक सदगुरु कबीर साहब ने एक ऐसा मंत्र दिया जिसको ग्रस्त विरक्त, किसान, विद्वान, अनपढ़, एक महिला, कामकाजी महिला, वह भी भजन कर सकती है। वह भजन क्या है? मन की तरंग मार लो बस हो गया भजन, आदत बुरी सुधार लो बस हो गया भजन। मेन कारण यही है कि मन बिगड़ा हुआ है, आदत बिगड़ी हुई है।
उसी को सुधारना है। और अलग से हम माला जपें ना जपें, वो तो माला इसलिए जपा जाता है, माला बोली भगत से, तू क्यों फेरे मोय, गर मन को तू फेर ले तो राम मिला हूं तोय। ये माला फेरना, पूजा करना, अगरबत्ती लगाना, जल चढ़ाना, घंटी बजाना, शंख फूंकना, ये सत्संग करना, एक ही इसका उद्देश्य है, मन की पवित्रता, मन की निर्मलता, आचरण की शुचिता, अपने आप में राम को पा जाना। गोस्वामी जी भी कहते हैं, तुलसी या संसार को भयो मोतिया विंद, घट में है सूझे नहीं लानत ऐसी जिंद। तो अपने अंदर खोजना है हम सबको। तो आइए मैं अंतिम प्रवक्ता के रूप में भजन, भजन उसके पहले मैं भजन रखने के लिए साध्वी आश्रम जोटवड़ गुजरात से पधारी हुई हमारी परम पूजनीय सुश्री जया साहेब जी से विनम्र प्रार्थना करती हूँ कि आप भजन और उसके बाद हम अंतिम प्रवक्ता से जुड़ेंगे। हमारी साहेब जी विराजमान हैं, तो वहाँ माइक पहुँचे तब तक तो क्या करें।
बोलिए सदगुरुदेव की जय। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। नाम लखा दीजे ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। जन्म जन्म का सोवल मनुआ, जन्म जन्म का सोवल मनुआ, सब दिन सब दिन मारी जगा लीजो ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। गहरी नदिया अगम बहे धरवा, गहरी नदिया अगम बहे धरवा, खेय के पार, खेय के पार करा दीजे ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। विष की लहरें उठे घट भीतर, विष की लहरें उठे घट भीतर, अमृत बूंद, अमृत बूंद चुआ दीजे ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। धर्म दास की अरज गोसाई, धर्म दास की अरज गोसाई, अब की पार, अब की पार करा दीजे ना। गुरु पैया लागू, गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। गुरु पैया लागू नाम लखा दीजे ना। साहेब बंदगी साहेब।
आइए अब हम धर्मपुरी साध्वी आश्रम से विराजमान परम पूजनीय श्री साहेब जी के आशीर्वचनों से लाभ लेते हैं। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय, संत समाज की जय, भक्त समाज की जय। परम पूज्य गुरुदेव जी, अर्चनीय वंदनीय संत समाज, धर्म प्रेमी भक्त सज्जनों, श्रद्धा मूर्ति माता बहनों, आज pryagraj कबीर पारख संस्थान के प्रांगण में अधिवेशन का दूसरा दिन प्रथम सभा। हम अभी बहुत देर से हमारे साथी बहनों से सुंदर सुंदर विचार श्रवण कर रहे थे। जीवन के विषय में अपने जीवन को कैसे हमें बनाना चाहिए, कैसे हमें जीवन में सुख शांति मिले, किस प्रकार का हम अपना जीवन बनावे कि जिससे हम जो कुछ प्राप्त करने के लिए यहाँ आए हैं उसको हम प्राप्त कर सकें। वैसे देखा जाए तो हमारा जीवन दो तत्वों का संयोग, संयोग से जीवन उपस्थित हुआ है। केवल पंच भौतिक तत्वों के शरीर से जीवन उपस्थित नहीं हो सकता, या तो केवल आत्मा से, जीव से, चेतन से भी जीवन उपस्थित नहीं हो सकता है। जब दोनों का संयोग होता है, शरीर और आत्मा, जड़ और चेतन, तभी हमारा ये जीवन निर्माण होता है। तो जीवन में पंच भौतिक शरीर है तो एक भौतिक जीवन भी है और उसमें चेतना, जीव, आत्मा विराजमान है, तो दूसरा हमारा आध्यात्मिक जीवन भी है। हम भौतिक जीवन की तरफ तो खूब ध्यान देते हैं, समय लगाते हैं, शक्ति लगाते हैं, खूब उपार्जन करते हैं भौतिक ऐश्वर्य। मनुष्य समझता है कि धन संपत्ति मिल जाए, ऐश्वर्य मिल जाए, समाज में मान प्रतिष्ठा मिल जाए, पुत्र परिवार हो जाए, सब कुछ भौतिक उन्नति हो जाए तो हमारे जीवन में सुख शांति चैन हमें मिल जाएगी। लेकिन व्यक्ति के जीवन में देखो जितने भी धनवान हैं, जितने भी कीर्तिवान हैं, जितने भी प्रतिष्ठित लोग हैं, अगर उसको मिलोगे तो पता चलेगा कि उसके जीवन में कितना है सुख, कितनी है शांति। तो धन वैभव में, मान प्रतिष्ठा में, यश कीर्ति में, पुत्र परिवार में कहीं पर भी सुख शांति नहीं है। हाँ, सुविधा हो सकती है, वस्तुओं से सुविधा मिल सकती है, लेकिन सुख और शांति एक अलग विषय है और उसके लिए हमें जीवन में आध्यात्म की कमाई करना पड़ेगा। और इसीलिए हम लोग आज आए भी हैं। तो भौतिक जीवन में कैसे हमें, परिवार में कैसे रहना चाहिए, भाई भाई का संबंध, पिता पुत्र का संबंध, सास बहू का संबंध, जितना भी संसार में संबंध है उसको किस तरह निभाना चाहिए। सदगुरु कबीर साहब, sadguru abhilash saheb ji कहते प्रेम में स्वर्ग है। जहां तक हमारा रिश्ता है सबके साथ में प्रेम का व्यवहार अने अनासक्ति में मोक्ष है। हम अनासक्ति पूर्वक जीवन जिएंगे तो हम आत्म कल्याण इसी जीवन में कर सकते हैं। तो हमारा जीवन दो तत्वों के संयोग से उपस्थित हुआ है। ये चेतना है, वो ज्ञान स्वरूप है, और जो शरीर है वो जड़ स्वरूप है। चेतना ज्ञान स्वरूप होते हुए भी जब तक बीच में माध्यम मन न हो तब तक हमें शरीर का भी ज्ञान नहीं हो सकता है। मन के माध्यम से ही हम शरीर को जान सकते हैं और शरीर संबंधी प्राणी और पदार्थ और जो कुछ भी संसार में दिख रहा है वो ज्ञान स्वरूप चेतन के साथ में मन है, तो मन के द्वारा ही हम बाहर जुड़ते हैं और उस मन को ही हमें परखना है, समझना है, शुद्ध बनाना है, पवित्र बनाना है। यही हमारी आध्यात्मिक ऊंचाई, आध्यात्मिक काम यही है। कल हम श्रवण कर रहे हैं साहेब जी के माध्यम से कि शरीर के लिए हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि शरीर तो एक दिन बूढ़ा अवस्था तक, जर्जर अवस्था तक जाएगा, है ना। संसार में देखते भी हैं और अनुभव भी है कि अनेक प्रकार के लोग शरीर को कितना भी संयमित पूर्वक रखे, खान पान शुद्ध पवित्र संतुलित हो, लेकिन फिर भी शरीर अपना काम करेगा, क्योंकि प्रकृति का नियम शरीर परिवर्तनशील है। जिन तत्वों से बना है वो तत्व स्थिर नहीं है, गतिशील है। इसलिए बाज-, बालपन से जुआनी, जुआनी से अधेड़ अवस्था, फिर जर्जर अवस्था, ये तो आना पक्का है। फिर भी जीवन में संयम की आवश्यकता है। तो शरीर के लिए हम क्या कर सकते? कुछ भी नहीं कर सकते। और चेतन जो विराजमान है वो तो शुद्ध बुद्ध अजर अमर अखंड अविनाशी है।
उसके लिए भी हमें कोई मेहनत, कोई साधना करने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोनों के बीच में जो माध्यम हमारा मन है, साधना उसी के लिए करना है। और हमारे जीवन में मन का प्रभाव किस प्रकार से पड़ता है, हमारे मन के विचार, हर समय हमारा मन सोचता रहता है। कभी सकारात्मक सोचेगा, कभी नकारात्मक सोचेगा, कभी आवश्यक बातों को सोचेगा और कभी व्यर्थ बातों को भी सोचता रहता है। तो उसमें काम की चीज कितनी सोचते हैं, आवश्यक जो है वो तो सोचना ही चाहिए, विचारना ही चाहिए। जब कोई भी काम करना हो तो उसके ऊपर विचार किया जाता है। इतना बड़ा जो आयोजन हुआ है, पहले सोचा गया, विचारा गया किस प्रकार करना है, कैसी व्यवस्था करना है, तो ये सब जरूरी है, इसके लिए विचारना पड़ता है। लेकिन व्यक्ति ज्यादा नकारात्मक सोचता है और व्यर्थ सोचता है, इसलिए उसके जीवन में दुख, पीड़ा, तनाव, अनेक प्रकार की मानसिक पीड़ाओं से व्यक्ति दुखी रहता है। और उस दुख को दूर करने के लिए व्यक्ति की सोच बदलनी पड़ेगी। उसका प्रभाव कैसे पड़ता है? एक राजा और उसका मित्र था, उसके मित्र का व्यापार था लकड़ी बेचने का, बहुत बड़ा लकड़ी का व्यापारी था, दोनों की अच्छी मित्र-, मित्रता थी। तो लकड़ी का व्यापारी एक दिन अपने गोडाउन में जाकर के देखता है कि कितनी लकड़ी है, क्योंकि वो स्टॉक रखा हुआ रहता है। तो उसकी नजर पड़ती है चंदन की लकड़ी पर। सोचता है कि इसमें तो कितना मेरा इन्वेस्ट है, ये लकड़ी कब बिकेगी और मेरा पैसा आएगा। सोचता रहता है कि कैसे उस लकड़ी की बिक्री की जाए, कौन खरीदेगा। सोचते सोचते उसके मन में विचार आया कि राजा जब मर जाता है तो कहते हैं कि चंदन की लकड़ी से उसको जलाया जाता है। अब दूसरी सोच चलने लगी कि राजा मरे तो कैसे मरे, अचानक कोई घटना हो जाए, हार्ट अटैक हो जाए तो मर सकता है। लेकिन दूसरा मन कहता है कि राजा तो स्वस्थ है, अभी इतने बूढ़े भी नहीं है, नहीं मर सकते। हो सकता है कि आसपास के रजवाड़े अगर चढ़ाई करे, युद्ध करे तो युद्ध में राजा मारा जा सकता है, मर सकता है, तो लकड़ी बिक सकती है। फिर सोचता है कि राजा का तो इतना अच्छा स्वभाव है कि सभी रिश्तेदार जितने भी राजे रजवाड़े हैं सबसे अच्छा संबंध है, तो चढ़ाई तो होगी नहीं, तो मरेगा तो कैसे मरेगा।
फिर सोचता है कि कोई जनता में से कोई विरोध करता हो या कोई दुश्मनी हो तो हो सकता है वो मार दे, तो राजा मारेगा तो लकड़ी बिकेगी। फिर सोचता है कि राजा इतना अच्छा स्वभाव का है, इतना प्रेम से जनता को रखता है कि कोई उनके दुश्मन हो ही नहीं सकते, तो राजा तो मर ही नहीं सकता, मेरी लकड़ी बिकेगी नहीं। और ऐसे उधेड़ बुन में ऐसे सोचते सोचते उनकी नींद हराम हो गई, क्योंकि उसकी नेगेटिव लोभ के कारण तो सोच रहा है, लकड़ी बिकना एक लोभ है ना। तो इस प्रकार उसकी नींद हराम हो गई, भूख लगती नहीं है, बेचैनी जीवन में। और जब जब राजा को मिलता है तो वही नेगेटिव एनर्जी के कारण दोनों की जो मित्रता थी, दोनों का जो स्नेह था, प्रेम था, वो धीरे धीरे उसमें खटास आने लगती है। एक दूसरे के प्रति जो पहले भावनाएं थी वो टूटने लगती है और उसका नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव राजा पर भी पड़ने लगा। और एक दिन राजा भी सोचता है कि मेरा जो मित्र है लकड़ी का व्यापारी, उसके तो कोई संतान नहीं है, इनके पास इतनी बड़ी संपत्ति है, फिर भी वो चिंतित क्यों है, दुखी क्यों है? और कहते हैं कि जब वो इतनी संपत्ति छोड़ के जाएगा यहाँ से तो उसकी संपत्ति तो राजकोष में ही आएगी। अब राजा को भी लोभ लगा, वो भी सोचता है उसके विषय में नेगेटिव। इस प्रकार दोनों जब भी मिलते हैं एक दूसरे को नेगेटिव एनर्जी दे रहे हैं और एक दोनों दोनों अशांत, विवश, विषाद में ग्रस्त, दोनों की नींद हराम, दोनों की भूख हराम। अब ऐसा करते करते व्यापारी के मन में विचार आया कि ये तो मेरा जीवन बिगड़ रहा है, मैं दुखी हूँ, मेरे कुछ उपाय करना चाहिए। और ऐसे ही सत्संग में सुनते सुनते उसके मन में विचार आया कि मैं राजा से माफी मांग लूं। और राजा के पास पहुंचता है और कहता है कि मित्र मेरे को माफ कर दो, मेरे को क्षमा कर दो। तो कहते तुमने कोई अपराध तो किया नहीं, किस लिए तुम माफी मांगते हो? तब अपनी पूरी कहानी बताते हैं कि लकड़ी चंदन की जो बेचनी थी उसके लिए मेरे मन में कैसे कैसे विचार आए। तो फिर राजा सोचता है कि जब तुमने माफी मांग ली, मैं तुमको क्षमा कर, कर दिया, लेकिन एक उपाय करता हूँ कि तुम्हारी जो लकड़ी है वो खरीद लेते हैं, एक सुंदर लकड़ी का मंदिर बनाते हैं जो चंदन की लकड़ी का, जिससे जनता को भी लाभ होगा, चंदन की सुगंधी बिखरेगी और जनता में भी एक मंदिर के प्रति श्रद्धा बनेगी, लोग आएंगे जाएंगे और उसकी जो एनर्जी प्राप्त करेंगे। तो सम्मति होती है दोनों की, और वो लकड़ी देता है राजा को और सुंदर मंदिर का निर्माण के लिए शुरुआत करते हैं। तो राजा कहता है कि जब तुमने लकड़ी दी है तो राजकोष से उसकी जो संपत्ति की कीमत है वो भी तुम ले लो।
तो व्यापारी कहता है कि मैंने लकड़ी दे दी मंदिर के लिए, अब मेरे को कोई कीमत नहीं चाहिए, उस जो कोषागार से पैसा निकलेगा उसका समाज की सेवा में लगा दिया जाए। तो राजा भी खुश कि चलो संपत्ति को लगा दिया जाए। और दोनों की जब मन की विचार की शक्ति बदली और दोनों का जीवन भी सुंदर हुआ, आपस में मित्रता भी अच्छी हो गई। तो मेरा कहने का भाव ये है कि हमारे मन का जो विचार है दूसरे के ऊपर कैसा प्रभाव डालता है। तो जहाँ जहाँ हम रहते हैं, जिनके साथ रिश्ता है, उसके प्रति घृणा है, नफरत है, द्वेष है, तो हमारा तो नुकसान होता ही है और सामने वाले का भर नुकसान होगा, उसके जीवन में भी उसका प्रभाव पड़ता है। तो हमें रिश्तों को अगर सुधारना है तो अपने मन के विचारों को सुधारना पड़ेगा, मन के विचार को सकारात्मक करना पड़ेगा। मन को जब सकारात्मक बनाएंगे तो किसी से भी मिलेंगे तो प्रेम से मिलेंगे, है, नफरत से नहीं मिलेंगे। तो इस प्रकार हमें जो साधना करना है अपने मन को निर्मल बनाने के लिए, और सदगुरु कबीर साहब ने कहा भी है, ए मन तो निर्मल भया जैसे गंगा नीर, पीछे पीछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर। कबीर साहब को हरि परमात्मा खोजता, खोजना नहीं है, उसके अंदर में है। तो इस प्रकार अपने मन को सुधारना, अपने मन को पवित्र बनाना, अपने मन को निर्मल बनाना, यही सच्ची साधना है और यही सीखने के लिए हमें यहाँ आना होता है। और आज जो कुछ भी हम यहाँ सुनेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, उसके अनुसार अपना जीवन बनाएंगे तो इसी जीवन में हमें सुख और शांति का अनुभव होगा। और सुख शांति कहीं बाहर नहीं है, सुख शांति अपने अंदर में ही है। बस हमें मन को बाहर जो दौड़ रहा है उसको मोड़ करके अंतर्मुख करना है, अंतर्मुख करके अपने आप को जान करके उसमें स्थिति बनाना है। तो इसी जीवन में हम अपना कल्याण कर सकते हैं। तो इस प्रकार हर व्यक्ति के जीवन में शरीर है, चेतना है और दोनों के बीच में मन है। तो हमें जो कुछ भी काम करना है अपने मन के लिए करना है, मन पर ध्यान देना है। तो उसके ऊपर ध्यान देंगे तो जरूर हमारा जीवन सत्यम शिवम और सुंदरम बनेगा और हमें जीवन में कोई शिकायत नहीं रहेगी। इसी जीवन में हम अपना आत्म कल्याण कर सकते हैं। इसीलिए संतों की संगत, सच्चा साहित्य और अच्छे विचार से हम जीवन को सुंदर बनावें। इतना ही कह करके मैं वाणी को विराम देती हूँ। बोलो सदगुरु देव की जय।